स्वास्थ्य विभाग की टीम ने ब्लॉक medical officer kamal solanki की उपस्थिति में शुक्रवार को शीतला माता मार्ग स्थित एक अवैध क्लिनिक पर कार्रवाई करते हुए फर्जी मुन्ना भाई को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया।
दरअसल स्वास्थ्य विभाग को जानकारी मिली थी कि शीतला माता मार्ग पर कोई व्यक्ति बिना डिग्री के आम लोगों का इलाज कर उनकी जान से खिलवाड़ कर रहा है, जिसकी शिकायत लंबे समय से सी एम हेल्पलाइन पर दर्ज थी। उक्त शिकायत पर स्वास्थ्य विभाग की टीम ने शुक्रवार को फर्जी मुन्ना भाई गौतम उर्फ तुषार पांडे के क्लिनिक पर कार्रवाई की और यहां से एक्सपायरी दवाइयां भी जब्त की है। कार्रवाई के लिए पहुंची टीम को मौके पर ताला मिला, लेकिन शातिर मुन्ना भाई आगे ताला लगाकर पीछे के गेट से मरीजों का इलाज कर रहा था। बी एम ओ कमल सोलंकी द्वारा मौके पर पंचनामा बनाकर थाना खाचरोद में एफ I R दर्ज करवाई गई है। गौरतलब है, यही मुन्ना भाई पूर्व में भी स्वास्थ्य विभाग के हत्थे चढ़ चुका है। नगर में इसी की तरह स्वास्थ्य सेवाओं के नाम पर फर्जी दुकानें संचालित की जा रही है, जहां कोई कार्रवाई नहीं की गई। मीडिया के सवाल पर block medical officer Kamal Solanki ने बताया, शिकायत मिली थी जिस पर कार्रवाई की गई। जल्द ही टीम गठित कर फर्जी अस्पताल और क्लिनिकों की जांच की जाएगी।
एक बंगाली डॉक्टर के द्वारा खाचरोद में अवैध रूप से क्लिनिक संचालित किया जा रहा था। जिसके संबंध में सी एम एच ओ सर के मार्गदर्शन में उनके द्वारा निर्देश दिए गए कि इसका एक दल बनाकर दल गठित करके इस पर कार्रवाई की जाए। तो उसी के संबंध में आज हम लोग यहाँ पे आए थे और हमने देखा कि ये जो है ये चिकित्सक तो नहीं है, एक बंगाली झोला छाप चिकित्सक है जिसके द्वारा अवैधानिक रूप से इलाज किया जा रहा था। हमने मौके पे जो इलाज जिसका कर रहा था उसको उसके भी बयान लिए, उसको भी बॉटल इंजेक्शन लगाई गई और उसके पास से काफ़ी मात्रा में इंजेक्शन दवाइयाँ सब जब्त की गई और पंचनामा बनाया गया और इसका जो क्लिनिक है वो सील किया गया।